जो गस्तियां पंडित जवालाल नेरु जी के लिदिशीप में कॉंग्रेस होने किया उस उस गस्ति का एक रिक्टिफिकेशन होने जा रहा है और हम सब इसका स्वागत करते हैं बहुत सारे लोगों ने अद्यक्स महोदिया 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 अद्यक्स महोदिय बेढ़े बेटए आप में बैठ जाएए प्लीज बेढ़े आप में बैठ जाएए अप्लीज बैठ जाएए आप में बैठ जाएए बोलने दीजह अठीज पूरे चर्षा को मैं अथी lotta से सूण रहा था और बहुत लोगों ने मुझे खुशी हुआ बहुत लोगों ने लदाक ले करगिल के खिर किया लेकिन मैं जानना चाहता हूँ क्या वाके वो लदाक जानते हैं या लोग आज ताक बीते 81 साल 7 डिकेट लदाक को बिल्कुल अपना या नहीं बिल्कुल फैंके रखा वहाँ पर और वट्टावे दिया वट्टावे दिया इसी सदन में वो वो जमीन है का टुगड़ा है जहां पर एक तिनका का गास नहीं उठते है ऐसे व्यक्तवा देने वाले क्या लदाक को समझते हैं क्या लदाक के विशेश संस्क्रिटी को जानते है क्या लदाक के भाशा को जानते है क्या लदाक के रहन, सहन, खान, पान वहाँ के जोग्रेफिकल कंडिशन क्लाइमिटिक कंडिशन जो दुर्गम से तरह क्या वो जानते है या खाली किताबे पड़के बोल रहे हैं अज्यक्स महोद्या लदाग ने पिछले 71 येर यूटी के लिए संगर्श किया हम भाराब देश के अटूट अंग बनना चाहते 1948 में चार तरीकों पहला गपन लदाग गुदिश एसोसेशन के तब के प्रेजिडेंट ने पंडिट जवाला नेरू जी को दिया था तब के प्रदान मंत्री जी को कहा कि लदाग को या तो अब सेंट्रली अड्मिनिस्टिटिफ ऐसा कुछ बनाएए या नेफा टाइब बनाएए कोशिश तक नहीं किया और कश्मीर के नीचे आज तक हमारा डिवलोमेंट हमारा पॉलिटिकल एस्पिरिशन हमारा पहचान हमारा भाशा लुप अगर हुआ है तो ये आर्टिकल थी सेवेंटी और कॉंग्रेस पार्टी जिम्मेवार ने अध्यक जी मैं डोक्टर शमा परसद मुखर जी जैसे वीरों का कुशोक बाकुलर इंपोची जी से जैसे महन व्यक्टियों का तुपस्तन शेवांग जैसे जिनों ने लदाग को ये दिशा दिया कि हमें बारत के साथ रहना है बारत के जैकर करना है अपने देश के लिए मच मिटने के लिए त्यार रहना है और आज तक बहुत सारे यहां पर हिस्टिरिकर रिफ्रेंस दे रहा था मैं याद दिलाना चाहूंगा चाह उन्निस सो पैंसट के वार हो उन्निस सो एकतर कहो या नाइटी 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 नाइट कहो या उन्निस सो एतालीस के कबेले हमला कहो इतिहास चेक करके देखिए लदाखी ने हमेशा बलीदान दिया हमेशा देश के लिए मर मिनते के लिए तेहर रहा मैं एक चीश जरूर के ना चाहूंगा एक चिस जरूर खोएंगे वहाँ दो परिवार का रोजी रोटी खोएंगे और कुछ नहीं तो परिवार का रोजी रोटी खोएंगे और कश्मीर के बविश्या उज्वाल होने वाला है सभापती महदे करगिल के जिक्र कर रहा था यहां पे और सदन को मिज लिग करने के कोशिश कर रहा था मैं करगिल से चून कियाता हूँ मैं घर से कहता हूँ करगिल वालों ने यूटी के लिए वोट दिया है मैं याद दिलाना चाहता हूँ सदन को 2014 के पार्लिमेंटरी एलेक्शन में यूटी हमारे लदाक के टॉप मिनिफेस्टों पे था और लदाक वालों ने मैज़ोरोटी ने यूटी के लिए वोट दिया 2019 के एलेक्शन में फिर हमने यूटी को election manifesto में लेके आया और हमने दोनों district में चाह भुदिस कहो चाह मुस्लिम कहो दोनों district में ले कहो करगिल कहो हर शित्र में हर लोगों के दरोजे पे जाके हमने लोगों को यूटी समझाया ये क्या है और लोगों ने बड़ी बहुमत के साथ आज तक लदाग में जितना भी parliamentary election हुआ है record margin के साथ ये सदन में मुझे आने का लोगों ने आफ़तर दिया लोगों ने नरंदर मोदी जी के सरकार पे विश्वास किया लोगों ने इस यूटी को स्वागाच किया आज करगिल के बात कर रहे हैं क्या वो जानते हैं ये करगिल मुझे इस सदन में कहने के कोई संकोच नहीं है तब के घ्रे मंतरी मानिनिया रजजना सिंग जी अब ले पदा रहे थे all party parliamentary delegation जम्मू गये थे कश्मीर गये थे और आप ले आये थे तब के home secretary के साथ पूरे लड़ाख के हर political parties के BJP, Congress, PDP, NC ले के मैं कश्मीर की बात नहीं कर रहा हूँ वहाँ अलग अतवरन है मैं ले के बात कर रहा हूँ और साथी साथ हर religious organization के चाहे लड़ाख भुदिश एसोसेशन हो अंजुमन इमाम एसोसेशन हो क्रिशन इसोसेशन हो, हिंदू महासाबा हो सब ने एक ही आवाज में कहा कि हमें UT चाहिए रजनात सिंग्जी पूर रहते और क्या चाहिए बोलो और हमने कहा और कुछ नहीं चाहिए तिरिफ UT चाहिए हमने ये कहा था आच अच अदेख जी सुनने के शम्ता रखे सुनने के शम्ता रखे अभी तो टीलर है सुनने के शम्ता रखे अदेख जी लेकिन उस वक्त एक दूर गड़ना हमारे साथ गड़ी आज मैं इस सदन को अवगाद करना चाहूंगा तब के ले में आपके एंसी के डिस्टिक प्रेजिडेंट पीडीपी के डिस्टिक प्रेजिडेंट जिनों ने यूटी के मेमोरंडम को साइन किया उन लोगों को आपके कश्मीर के ν-प और पीडीपी ने वहांसे प्रेजिड जारी करके अपने पार्टी से बाहर निकाल दिया आद जमोकरिसी के बात कर रहिए लोग तंत्र के बात कर रहे हैं क्या वो थे आपका लोग तंत्रा लोगों का आवास बंद करना दबे एक कुछाले रखना यह आपका लोग तंतरह था क्या अज्यक जी अज्यक जी मैं काल ग्यारा बाजे राजे सब्सक्रा के चर्चा शुरू होने से अभी तक मैं सून रहा था बहुत लोगों ने एक्वैलिटी की बात किया दराथ 370 जाएगा तो जमू कश्मीर में एक्वैलिटी नहीं रहेगा यह होगा वो होगा मैं सदन से पुछना चाहता हूँ आपके मद्यम से इस सदन में मैं उनको पुछना चाहता हूँ जो ऐसा वेक्तवा देते हैं आपने जब भारत सरकार से फण लेते समया जमू कश्मीर लदाफ तीनों श्चत्र आप फण लेके जाते हो जब लदाफ में विकास करने के लिए आते हो तो पूरे लदाफ के फण आप कश्मीर में खा जाते हो क्या यह आपका इक्वालिटी जमू कश्मीर में दो केपिटल है एक समर केपिटल और एक विंटर केपिटल मैं पर्टिकुलर्ली मेंशन करके मैं आपको कह रहा हूँ दोनों वहाँ पे सिविल सेकेट्रेट है आप डेटा खौलके देखिए उस सिविल सेकेटरेट में लदाख के कितना मुलाजिम है क्या ये है आपका एक्वालिटी अगर आप थाउजन इंप्लोइस क्रियेट करते हो जोब क्रियेट करते हो जम्मु वाले तो खिर लाग जगड के खुच ले ले लेते हैं लेकिन लदाख वालों को दस नुग्रियां भी आप नहीं देते क्या ये है आपका एक्वालिटी हसनान मसूदी जी यूनिवरसिटीज के बात कर रहे थे मैं उनके साथ कॉंग्रेस वालों को याद दिलाना चाहता हूँ मैं कॉंग्रेस वालों को याद दिलाना चाहता हूँ आपने 2011 में Central University दिया जम्मू वालों ने लाट जगर के दिया लाया दिया नहीं लाट जगर के लिया लेकिन उस वक्त में Student Union का लीडर था हमने जम्मू में जितने पड़ाय करने वाले Student को रोड पे लाके इनके खिलाफ कले पट्टी बनके हमने Central University का मांग किया लदाख में एक भी higher education के institution इन्हों ने नहीं दिया यह है आपका equality यह है आपका equality हाल ही में University दिया तो नरिंदर मोदी जी ने दिया मोदी है तो मुम्किन है सही में काल रज्ज सबा में कॉंग्रेस के नेता गला फट फट पड के टे रहे थे जब लदाख के साथ क्या होगा? लदाख के साथ क्या होगा? मैं जनना चाहता हूँ आपक्ट्र मोदे आपके माद्यम से, मैं जनना चाहता हूँ जब आप दोज़ाद में जम्मू कشमीर के Chief minister से आपने वहाँ पे आठ नया जिस्टिक बना है जिला चार आपने कश्मीर को दिया तो जम्मू अलों ने लड़ाई किया तो चार देना पड़ा लदाख को आपने एक डिस्टिक भी नहीं दिया क्या ये है आपका एक्वालिटी है आज आप कहते हैं एक्वालिटी हमारे बाशा लदाखी बोटी बाशा कहते है कश्मीरी आपने लिपी ना होने से भी आपने रिकोग नेस किया आइडring के डूल में डाल दिया जम मुके डोकरी उन्होंने अंदोलन किया तो उनको भी दे दिया लदाध के भाशा को आज तक अपने रिकोग मेस किया क्या ये है आपका Equality अजियेग जी के मिस यूस करते हुए लाच मार के रातों राच निकाल दिया क्या ये है आपका सिकुल इंजम ये है आपका सिकुल इंजम इसी दरा 370 को आपने मिस यूस करते हुए काल वेक्तवा दे रहे घर से लदाक में पहले बहुत संक्या ज्यादा था आज मुस्लिम संक्या ज्यादा है मैं अफसोज के साथ कहना चाहता हूँ यह आपने दरा 370 को मिस यूस करके जम्मु कश्मीर में आपने बुदिश्ट को खतम करने के कोशिश किया यह है आपका डेमोग्राफिक मेंटेंग यह है आपके सेकुलरिजम अद्यक्ष महदया यही जिन परिवारों ने मैं नहीं कहता हूँ कि वहाँ पे शासन किया मैं कहता हूँ राज किया यही परिवारों ने 1979 में लदाप को बटवारा किया बुदिश मेजोरोटी के साथ ले डिस्टिक Muslim majority के साथ करगिल डिस्टिक और हम दोनों भईयों को लड़वाया आस्ता ये है आपका सिकुलरिजम क्या ये है आपका सिकुलरिजम आज करगिल के जिक्र कर रहे थे किर रहे थे करगिल बंद है किसने का आपको करगिल बंद है जनने के कोशिश चीजिए आज तक आप लोगों ने बोला आज हमारा बोलने का मौका है बोठिए बेढ़िए आप मोदी चसाने बेढ़िए ये ये सिर्फ सिर्फ एक रोड और चोटा सा मरकेट को करगिल समझ बेढ़े बेढ़िए अगर आपको करगिल देखना है तो जांसकार जाएए वाका मुलबेक शारगोल जाएए आरियन बेली जाएए दर्सिक गरकों देखिए सेवेंटी परसन करगिल के एरियस जो है वहां के लोग जो है आज इस डिसीजन को वेलकम लकरते हैं इस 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 बील के समर्थन करते हैं अज जी आज ये वही वक्तवे दे रहा है अज जी सुनिए सुनिए मौका दीजिए बोलने के समता रखे मैं आपके तरह किताबे पड़के नहीं आता हूं लेकिन ग्राउंड की रियलिटी महसूस करके अज जी करगिल में करगिल में जो आपि कह रहा है ये इनोंने फोन करके करवा रहा है उनको भी नहीं पता है वो लोग क्या कर रहे है उनको अपने भविशय के लिए सोचना चाहिए इनके जबन पे नहीं जाना चाहिए या अपने मुफ्ट के लिए अपने हिच के लिए किसे को भी न चाहेंगे अध्यक जी अध्यक नहीं बेटे बेटे सुनने के समता रखे अध्यक जी आज से 66 वर्ष पेले जन संग के संसापक डॉक्टर श्यमा परसाथ मुखर जी ने 1953 में जो उन्होंने संगर्च लिया एक देश में दो विदान दो निशान और दो परदान नहीं चलेगा नहीं चलेगा और इसी के संकल्प में में गर्व के साथ केता हूँ इनको नहीं पता लदाग वालों ने अभी क्या किया आज तक 2011 में आज ये के रहे कि हमारा जंडा जा रहे जंडा जा रहे बैसब आपका जंडा तो लदाग वालों ने 2011 में ना का रहा है लदाख अटोनमस हील डवलोमेंट काउंसिल ले ने रिजलूशन पास किया 2011 में जमु किश्मीर के जो जंडा लदाख अटोनमस हील डवलोमेंट काउंसिल की चियर्मेन एक्जिगटिव काउंसिलर जो केबिनेट और डिप्टे मिनिस्टर के रेंगे होते उनको उनके गरी को लगता था हमने उन जंडा को नकारा हमने निशनल एंबलेम वालव वहाँ पर लगाया क्योंकि हम भारत देश का अटूट अंग बनना चाहते ये है लदाख क्योंकि हम मानते है आन देश की शान देश की देश की हम संतान है तीन रंगों से तीन रंगों से रंग तिरंगा अपनी ये पहचान अद्यक जी बड़े अरुनिकल बात है पंचेज एलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे और जब आपने कुर्सी के बड़े आएंगे तो पार्टिसिपेट करेंगे गराजूट डेमोक्रिसी नहीं आने देंगे लेकिन अपने गर का रोटी चलना चाहिए ऐसा विचारदारा हम एकसेप्स वीकर नहीं करेंगे अब देख जी जो कुछ लोग जो मैं बार बार दो परिवार के खिर कर रहा हूँ ये परिवारे जो है कश्मीर के मुद्दा कश्मीर के मुद्दा कश्मीर के मुद्दा जो डिन्डोरा पीट रहा है वो समाधान चाहने वालों में से नहीं है They are the parts of problem वो इस problem का इस समस्या का part बन चुके है अंड बन चुके है नशे में हैं वो वो आज भी समझ ले जी कि कश्मीर तो मेरा बाप का जगीर है नहीं रहा नहीं रहा नहीं है अध्यक जी मैं आंच में इसको कंक्लूट करने से पहले मैं भारत सरकार को दन्यवाद देना चाहता हूँ श्री नरंदर मोदी जी को ग्रेम अंत्री जी मानिनि आमिशाज जी को और पूरे संहयोगी दल को और जिनका दल नहीं है लेकिन इस भील के फैवर में आने वाले है उन लोगों को भी मैं लदाख पूरे लदाख के निवासियों के और से दन्यवाद देना चाहता हूँ क्योंकि आज पहली बार इस भारत के इतिहास में लदाखियों के संटिमेंट को एस्पिरेशन को सुना जा रहा है उस लदाख के महतवपून को समच रहे है इस सरकार में इस बील को हम वेलकम करते हैं और हम एक आंच में जो लोग अभी तक कंफ्यूज में उनको एक रिक्वेस्ट चोटा सा करता है देश के लिए प्यार है तो जताया करो देश के लिए प्यार है तो जदाया करो किसी का इंतिजर मत करो गर्ब से बोलो जाए हिन अब इमान से कहो भारतिया है हम स्वाब इमान से कहो बारत माता की जाए और वर्तमेन में करो इस बील का समर्थन बहुत बहुत धन्यावदा देखिए प्रण बहुत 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 बहुत